साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में संवैधानिक माना जाने वाला भारत निर्वाचन आयोग मोदी सरकार के सामने घुटनों पर नहीं बल्कि चरणों पर पड़ा है। किसी संवैधानिक संस्था के लिए इस तरीके से बोलना अच्छा तो नहीं लगता है, लेकिन मजबूरी में यह बोलना पड़ रहा है। सातवें यानी कि अंतिम चरण के चुनाव चल रहे हैं और चुनाव आयोग अपनी निष्पक्षता को यहां भी बरकरार नहीं रख पाया। बनारस में चुनाव हो रहे हैं। बनारस कैंट से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं सौरभ श्रीवास्तव। उनके कार्यकर्ताओं की तरफ से पोलिंग स्टेशन के बाहर जो बूथ लगाए जाते हैं मतदाताओं को फैसिलिटेट करने के लिए, उसमें जो मतदाता पर्चियां बांटी जा रही हैं उनको जरा गौर से देख लीजिए। ये मतदाता पर्चियां इस बात की गवाही हैं कि चुनाव आयोग ने भारतीय जनता पार्टी के आचार संहिता उल्लंघन पर पूरी तरीके से आंख मूंद कर रखे रख ली हैं। इन पर्चियों को जरा गौर से देखिए, इनमें प्रत्याशी का न सिर्फ नाम है बल्कि चुनाव निशान भी है और तो और फोटो भी है। अपील भी की गई है उसमें, मोदी योगी को विजयी बनाएं। प्रत्याशी हैं सौरभ श्रीवास्तव, लेकिन विजयी बन रहे हैं मोदी योगी। ये इस बात का द्योतक है कि भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट थे उनको अपने से ज्यादा भरोसा इस बात पे था कि इन दोनों के दम पर लहर बहर कहर आ जाएगी। जब वो बनती हुई नहीं दिखाई दी तो वो इस तरीके के अन्य हथकंडे अपनाने लगे। पहली पर्ची गौर से देखिए, बूथ नंबर 401, सत्य साई शिक्षा निकेतन बाजितपुर रामनगर पोलिंग स्टेशन का नाम है। बकीली देवी पत्नी ब्रजेंद्र सिंह, दिख रहा है ना गौर से, ये पर्ची इनको पकड़ाई गई है। चुनाव आयोग की गाइडलाइन ये कहती है कि किसी पोलिंग स्टेशन के 200 मीटर दायरे के बाहर फैसिलिटेशन सेंटर बनाया तो जा सकता है, लेकिन मतदाता जो पर्ची दी जाती है वो एक सादे पेपर में होनी चाहिए, उसमें इस तरह की कोई डिटेल नहीं भरी जानी चाहिए। मतलब स्पष्ट तौर पर आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है, एकमात्र मामला नहीं है। दूसरा देखिए, दूसरी पर्ची है अभिषेक यादव की, बूथ नंबर तीन सौ अंठानवे, पोलिंग स्टेशन का नाम है प्रभु नारायण इंटर कॉलेज रामनगर। तीसरी पर्ची देखिए, विवेक यादव, बूथ नंबर 401, पोलिंग स्टेशन का नाम सत्य साई शिक्षा निकेतन बाजितपुर रामनगर। चौथी पर्ची देखिए, मौलेंद्र कुमार, ये भी बूथ नंबर संख्या 401, सत्य साई शिक्षा निकेतन बाजितपुर रामनगर की। पांचवी पर्ची है प्रवीण कुमार पुत्र विजय कुमार की, 401 बूथ नंबर, पोलिंग स्टेशन का नाम सत्य साई शिक्षा निकेतन बाजितपुर रामनगर।
अब इससे ज्यादा कुछ और साबित करने को रह जाता है। सातवें चरण तक चुनाव आयोग की जो साख थी वो लगातार गिरती चली गई। यहां मैं चुनाव आयोग की आलोचना से ज्यादा हाथ जोड़ करके एक निवेदन करता हूं उससे, इस भारत का निवासी होने के नाते, क्योंकि चुनाव को एक बेहद पारदर्शी और निष्पक्ष प्रक्रिया माना जाता है। लोकतंत्र में माना जाता है कि बड़े से बड़े राजाओं को एक गरीब जनता का वोट भी धराशायी कर सकता है। यानी कि जो एक कॉन्सेप्ट बना था कि राजा का बेटा अब राजा नहीं बनेगा, वो कॉन्सेप्ट इसी लोकतंत्र पर भरोसे के कारण कायम हो पाया था। इस लोकतंत्र की साख को बचाने की जिम्मेदारी भारत निर्वाचन आयोग की है। इसलिए हाथ जोड़ करके उससे निवेदन करता हूं कि चाय में पड़ी हुई मक्खी की तरह इस तरह के मामलों को निकाल करके मत फेंकिए। ये पूरी चाय को यानी कि पूरे लोकतंत्र को गंदा कर रहे हैं। स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहा है कि आप शुरू से लेके अभी तक एक एक मामले में पक्षपात कर रहे हैं। अब तो आपने हद कर दी, और हद हो भी क्यों ना। यूक्रेन के सैकड़ों छात्रों को वहां छोड़ करके कि कोई पानी से बिलबिला रहा है, कोई इलाज नहीं हो पा रहा है, दो छात्रों की मौत भी हो चुकी है भारतीयों की, एक छात्र को गोली लगी है, ये सब छोड़ करके ब्रांडिंग और मार्केटिंग के मसीहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनारस में कैंपिंग कर रहे थे, क्योंकि उत्तर प्रदेश जो जीतना था, उत्तर प्रदेश से ही तो प्रधानमंत्री का रास्ता तय होता है, तो सब कुछ छोड़ करके बनारस में जुमले ठोक रहे थे प्रधानमंत्री जी। तो स्वाभाविक है कि उनके कैंडिडेट्स को जिताने के लिए इतना तो खेल आप करेंगे ही। और एक खेल समझिए, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि इनडायरेक्टली मीटिंग के दौरान अपने खास डीएम को ये निर्देश दिए गए थे कि यादव और मुस्लिम समाज के बीएलओ हटा दो, क्योंकि ठाकुर और ब्राह्मण समाज के बीएलओ अगर रहेंगे तो इसी तरह के खेल करेंगे। जिन लोगों ने मुझे यह सूचना उपलब्ध कराई, उन मतदाताओं का एक बात और कहना था कि एक खास डिवाइस है, BJP के जो लोग बैठे हुए हैं बाहर फैसिलिटेशन सेंटर पर, उनके पास एक डिवाइस है हाथ में, उसमें आप मकान नंबर बताइए, नाम बताइए, वो प्रिंट करके इसी तरह की पर्ची निकाल देते हैं। मतलब बीएलओ के पास जो तमाम सारे आंकड़े होने चाहिए, वो तमाम आंकड़े भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट्स को बनारस में उपलब्ध कराए गए हैं। ये तो एक विधानसभा के दो पोलिंग स्टेशन का मैंने उदाहरण दिया आपको। इसी तरीके से चौवन सीटों पर मतदान की प्रक्रिया चल रही है। अगर मतदाता गौर ना करें तो बहुत बड़े-बड़े खेल हो रहे हैं। मतदाता सूची ऐसी बनाई जाती है जिन पर संदेह होता है कि ये वोट हमें नहीं मिल सकता, मतदाता सूची में ही घालमेल कर दिया जाता है, टिकट काट दिए जाते हैं या एक ही परिवार के तमाम वोटों को छितरा दिया जाता है ताकि वोट मिल ही ना पाए। इन तमाम जागरूक मतदाताओं को जब भ्रम हुआ तो ये भारतीय जनता पार्टी की उस मशीन के पास पहुंचे। मशीन में जब नाम बताया तो मिल गया, जबकि वही लोग मतदाता सूची में अपना नाम नहीं खोज पा रहे थे। इसलिए संपूर्ण विपक्ष की जिम्मेदारी है कि मतगणना के दिन अपने एजेंटों से कहें कि मुर्गा जाली के इस तरफ खड़े रहें, चाहे बाथरूम के लिए हिले नहीं, अगर हिलते हैं तो दूसरे एजेंट को वहाँ पर खड़ा करें। बहुत सख्ती से ध्यान देना है। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।